Hi, welcome to MSS nursery. MSS nursery तरफ से सभी किसान को स्वागत करता हूँ। आज नया नया कुछ थाईलैंड की, की बाहर कंट्री का Video प्लांट को Video लेके आया, जो प्लांट गमला में आराम से ग्रो होता है और बागीचा बनाने के लिए हो जाएगा, वही प्लांट्स के ऊपर मैं Video करता हूँ। आप पूरा Video एंड तक देखते रहे, ठीक है। ये जो प्लांट देख सकते हैं आप लोग, ये एक बेहतरीन वैरायटीज़ की वाटर एप्पल की प्लांट है। इसका नाम क्या, Bali champa वाटर एप्पल है। ये जो Bali champa जो नाम से सुन सुन रहे हैं अभी, ये नया वैरायटीज़। और इसमें आप प्लांट फ्रूट का क्वालिटी बहुत ही रेड आता है इसमें। और आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर फ्रूट का पिक में दे दिया, आप लोग देख सकते हैं। और ये प्लांट बहुत हेल्दी प्लांट है। और प्लांट का कंडीशन देखिए और क्वालिटी देखिए, कितना अच्छी तरीक़ा से इसके पत्ता लगा हुआ देखिए। और ये प्लांट आप प्लांटेशन की एक साल बाद आपको फ्रूट स्टार्टिंग हो जाएगा। और एक एक वाटर एप्पल का वजन आएगा मैक्सिमम सौ ग्राम के आसपास। और खाने भी बहुत ही मीठा है। और इसके अंदर सबसे बड़ा खासियत यही है क्या इसका अंदर कोई सीड वगैरह नहीं है, ये सीडलेस वैरायटीज है। नेक्स्ट वैरायटीज आप लोग दे, देख सकते हैं। देखिए ये जो प्लांट देख सकते हैं, ये वियतनाम ऑल सीजन मौसम्बी लेमन प्लांट है। इसका दोनों नाम से जाना जाता है। एक नाम क्या vietnam all season malta lemon और एक क्या मौसम्बी लेमन। दोनों एक ही प्लांट है, दोनों नाम है इसमें। और ये इसमें साल में तीन बार फ्रूट देने वाला प्लांट है। और एक एक मौसम्बी का वजन आएगा चार सौ ग्राम के ऊपर। और इसमें अंदर जूस, कॉम्पिटेबल जूस है इसके अंदर, और बहुत ही जूस है। और ये प्लांट आप प्लांटेशन की एक साल बाद ही आपको फ्रूट स्टार्टिंग हो जाएगा। और इसमें जो फ्रूट आता है टेस्ट बहुत ही मीठा रहेगा, इसमें खट्टा भी नहीं है, कांचा भी मीठा है और पकने पक के बाद भी ये मीठा हो जाएगा। टेस्ट ही बहुत ही अच्छी रहेगा। और ये प्लांट ये ड्रॉप वैरायटीज है, ठीक है। ये आप गमला में ग्रो करना चाहिए तो गमले में आराम से ग्रो हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है क्या गमला में ग्रो हो सकते क्या नहीं हो सकते, यही नहीं है, ये गमला में आराम से ग्रो हो जाएगा। और नेक्स्ट वैरायटीज आपको दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं। ये Nam dock mai mango plant है, आप देख सकते हैं दो साल की पुराना प्लांट है। और देखिए प्लांट की ग्राफ्टेड प्लांट है ओरिजिनल, और ओरिजिनल एग्जोटिव प्लांट लेना चाहिए तो MSS Nursery से ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। MSS Nursery की तरफ से ऑल fruit plant मिलता है और क्या hundred percent original plant MSS nursery से प्रोवाइड करता हूँ। और ये Nam dock mai mango का काला बहुत ही वाइट आता है, इसमें वाइट मैंगो बोलता है क्या। और इसमें प्लांटेशन की एक साल बाद आपको फ्रूट स्टार्टिंग हो जाएगा, क्योंकि ये प्लांट अभी तो दो साल हो गया और एक साल बाद में आपको फ्रूट स्टार्टिंग हो जाएगा।
और ये, ये प्लांट आप गमला में ग्रो करना चाहिए तो गमले में आराम से लग जाएगा। गमला मतलब क्या, ये बड़ा ड्रम से ये लगाना पड़ेगा आपको। बहुत ही अच्छी वैरायटीज़ है और ये प्लांट बहुत ही कंडीशन देखिए, बहुत ही हेल्दी कंडीशन भी रहेगा और इसमें टेस्टी भी बहुत ही मीठा रहेगा और ये पूरा भी कंफर्टेबल प्लांट है। नेक्स्ट प्लांट देखिए, ये जो प्लांट देख सकते हैं इसका नाम है Red palmar mango प्लांट है। इसके मैंगो के कलर भी बहुत ही बहुत ही बेहतरीन वैरायटीज और कलर मैंगो का बहुत ही रेट आता है। और ये प्लांट आप देख सकते हैं, ये तीन साल की पुराना प्लांट है। आप देख, ये जो ग्राफ्टेड तीन साल हो गया, आप देखिए मैं घुमा के आपको दिखा दे रहा हूँ, ग्राफ्टेड कितना पुराना ग्राफ्टेड देखिए। और उसमें ऊपर देखिए कितना हार्ड तरीका से ब्रांच, नया ब्रांच है इसमें आ चुका है देखिए। और ये प्लांट देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी वैरायटीज। ये प्लांट आप क्या गमला में ग्रो करना चाहिए तो गमले में आराम से ग्रो हो जाएगा। और ये खेती बाड़ी करने के लिए ये बहुत ही एक मुनाफा मैंगो प्लांट है। इसमें क्या फार्मिंग की बहुत ही अच्छी प्लांट है। इसमें मैंगो का भाव बहुत ही ज़्यादा चलता है कि इसमें ये मैंगो आता है बहुत ही रेट। और इसके टेस्ट, टेस्ट की बात की छोड़िए, ठीक है, टेस्ट बहुत ही मीठा है। नेक्स्ट प्लांट आप लोग देख सकते हैं, ये जो प्लांट देख सकते हैं आप लोग, ये ड्रैगन की बहुत बेहतरीन वैरायटीज। हमारा पास ड्रैगन की सब वैरायटीज मिलता है, ऑल ड्रैगन वैरायटीज मिलता है। ये जो देख सकते हैं ये वाइट ड्रैगन प्लांट है। आप लोग देख सकते हैं एक साल की पुराना प्लांट है। और प्लांट का क्वालिटी देखिए कितना अच्छी क्वालिटी, एक प्लांट में दो तीन ब्रांच रहेगा। और ये प्लांट आप प्लांटेशन की आपको लगभग डेढ़ साल की फ़िलहाल फ्रूट मिल जाएगा, ये हंड्रेड परसेंट में दे देंगे। और ये इसमें प्लांट का क्वालिटी देखिए कितने हेल्दी कंडीशन में रहेगा। ये प्लांट आप प्लांटेशन की डेढ़ साल बाद तो फ्रूट मिलता है। और ये प्लांट आप गमला में लगाना चाहिए तो गमला में आराम से लग जाएगा। और इसके ड्रैगन की टेस्ट, ये ड्रैगन मीठा ही आता है। हमारे पास बहुत सारे अवेलेबल है, जो रेड, येलो, वाइट, ऐसे ऐसे ड्रैगन पिंक में मिलता है मेरा पास। आप जिस वैरायटी चाहिए उस वैरायटीज़ का नाम लिख के भेजिए, ठीक है, व्हाट्सअप में आपको पूरा जानकारी दे देंगे। मेरा WhatsApp number eight double zero one double zero one zero nine four, हाँ इसी नंबर से कॉल और व्हाट्सअप करके आप घर बैठे प्लान ऑर्डर कीजिए। और ये जो प्लान देख सकते हैं, ये प्लांट तीन साल की पुराना प्लांट है। और एक प्लांट में देखते हैं कितना ब्रांच है, मैक्सिमम तो आपके क्या सौ ब्रांच है एक प्लांट में। और ये प्लांट बहुत ही बेहतरीन वैरायटी, इसका नाम क्या, जो luncha chikku plant है। आप देख सकते हैं क्या, देखिए मैं गो ग्राफ्टेड दिखाई दे रहा हूँ, ग्राफ्टेड तो तीन साल की पुराना। और ये प्लांट आप गमला में ग्रो करना चाहिए तो गमला में देखिए आराम से ग्रो हो जाएगा। एक छोटा सा पॉलीथीन बैग से देखिए उसमें क्या मैं फूल लगा हुआ और इतना बड़ा बड़ा ब्रांच हो गया। आप ये प्लांट गमला में ग्रो करना चाहिए तो गमला में आराम से ग्रो हो जाएगा। और ये प्लांट आप प्लांटेशन के जो प्लांट देख सकते हैं, छः महीने बाद क्या आपको फ्रूट स्टार्टिंग हो जाएगा, जो प्लांट आप देख सकते हैं। और इसमें छोटा प्लांट भी मिलते हैं मेरा पास, जो आपके जितना बड़ा प्लांट चाहिए बड़ा प्लांट मिलता है, छोटा प्लांट छोटा प्लांट मिलता है। और ये जो मैंगो देख सकते हैं आप लोग, ये एप्पल की शेप की तरफ से मैंगो आता है, जो मैंगो इसका नाम क्या, Apple mango. और ये देख सकते हैं इसमें दो साल की तीन साल पुराना प्लांट है। और ये प्लांट का हाइट रहेगा, ये मैंगो जो Apple mango का, ये चार फीट के आसपास की तरफ से आता है, उसीलिए इसका नाम क्या, Apple mango, ठीक है। और इसमें खाने भी बहुत ही मीठा रहेगा। और एक एक मैंगो का वजन आएगा मैक्सिमम 600 ग्राम से ऊपर। और इसमें सीड, जो मैंगो का सीड सीड बहुत ही हल्का रहेगा और टेस्ट भी बहुत ही मीठा रहेगा। और आप ये प्लांट गमला में ग्रो करना चाहिए तो गमला में आराम से ग्रो हो जाएगा। हाँ, ध्यान से सुनिए, प्लांट गमला में ग्रो हो जाएगा। आज जो जिस जिस वैरायटीज आपको दिखाई रही सबकी गमला आराम से ग्रो हो जाएगा।